कर पूजन उपसित सभी लोग अपने अपने हाथ सामने की ओर हतेली उपर रख कर फैलावे, तत पश्चात आचार्य एक ओर से सभी के हाथों में चंदन केसर का पूर्युक्त जल दुर्बा से छिड़कता हुआ निम्न मंत्र बोले हस्त आधाय सविता विप्रद भ्री हिरन्य मैं अगनेर जोतिर निचाय पृथी वया आध्या भरदानुष्टू भेन थन्सांगी रस्वत तत पश्चात अगनी स्थापन से गायत्री मंत्रों की अहोती तक की हवन विधी पूरी की जाय विशेश हवन खीर से निम्न मत्र के द्वारा पाँच विशेश आहोतियों से हवन किया जाय ओम इदम विश्णोर्वी चक्रमे त्रेधा निदधे पदम समूढ मस्य पांग सुरे स्वाह तत्पशात स्विश्ट क्रोत होम से सुर्व या अर्ध्यद्यान तक की विधी पूरी करके कार्यक्रम समाप्त किया जाय सरस्वती पूजन सरस्वती का चित्र अथ्वा प्रतिमा स्थापित कर उसे पुष्प पल्लवादी से भली प्राक कर सजा कर निम्नमंत्रों के साथ देवी सरस्वती का आवाहन करना चाहिए ओम पावकानह सरस्वती वाजे भिर्वाजी नीवती यज्यम वस्टूधि आवसुहू शोडशोप्चार पूजन इसके पश्चात श्री सुक्त द्वारा शोडशोप्चार पूजन किया जावे सरस्वती स्तोत्र या कुंदेंदू तुशार हारधवला या शुप्र वस्त्रावरता या वीणा वरदंड मंडितकरा या श्वेत पद्मासना या ब्रह्मा चुत शंकर प्रभूर्ती भीरदेवेही सदावंधिता सामांपातु सरस्वती भगवती नीशेष जाल्यापह आशाशू राशि भवदंग वल्लि भासेव दासी कृत दुक्त सिंधुम मंद स्मीतेर निंदित शार देंदू वंदेर अविदांस नंसुंद रीत्वाम शारदा शारदांबोज वदना वदनांबुज सर्वदा सर्वदास्माकं सन्नी धी सन्नी धिम्क्रियाद सरस्वतिम्चताम नौमी वाग धिस्टात्रु देवताम देवत्वं प्रति पद्यंते यदनू ग्रहतो जनाहा पातु नो निकशक ग्रावा मती हेम्रह सरस्वती प्राग्येतर परिच्छेदं वच सैव करोतिया शुक्लाम भ्रम्म विचारसार परमाम आध्याम जगत व्यापिनिम् वीना पुस्तक धारिनिम् भयदाम जाल्या अंधकारा पहाम हस्ते स्वाटिकमालिकाच विदधतिम् पत्मास्तने संसिताम् वंदेताम् परमेश्वरिम् भगवतिम् उद्थी प्रदाम् शारदाम् विणाधरे विपुलमंगल दानशिले भक्तार्ती नाशिनी विरच्ची हरिशेवंदने किर्ती प्रदे अखिलं मनोरथदे महारहे विध्याप्रदाइनी सरस्वती नौमी नित्यम् श्वेताप्य पूर्ण विमलासन संस्थिते हे श्वेताम् बरावृतम् मनोहर मन्जू गात्रे उद्धन्मोयक्य स्पंकज मन्जू लास्ये विध्याप्रदाइनी सरस्वती नौमी नित्यम् माता स्वधिय पदपंकज भक्ति युक्ता येत्वाम् भजन्ति निकिलान परान मिहाया ते निर्जरत्व मिहयांति कले वरेणा भुवाह निवायुग गनांभु विनेर्मितेना मोहांदकार भरिते रदये मदिये मातह सदेव कुरुवासमुदार भावे स्विया किलावय निविनर्मल सुप्रभामी शीक्रम विनाशय मनोगतम अन्धकारम भ्रम्मा जकत स्रुजती पालयति इंदी रेशह शंभुर विनाश अप्यती देवीतव प्रभावे नस्यात कृपाय दीतव प्रकट प्रभावे नस्युहु कथच्चिदपी ते निजकार्य दक्षा लक्ष्मीर मेधा दरा पुष्टिर गवरी तूष्टिह प्रभादतिही एता भिह पाहि तनूभिही अष्टा भेर्माम सरस्वती सरस्वत्ये नमो नित्यम भत्रकाले नमो नमहा वेद वेदांत वेदांग विध्यास्थाने भ्यवच सरस्वती महाभागे विध्ये कमल लोचने विध्यारूप विशालाक्षी विध्याम देही नमो स्थुते दक्षरम पदप्रष्टम मात्राम हीनम चयत्भवेत तत्स्वरम्षमताम देव प्रसीद परमेश्वरी वाध्ययंत्र पूजन चम्डे रहित जो जो वाध्ययंत्र उबलद हो उन्हें एक चौकी पर सुन्दर वस्त्र बिचाकर भली प्रकार पुष्प आदी से सजाकर रखे तत्पश्चात निम्न मंत्र बोलते हुए उनकी विधिवत पुजा करे पुष्प अक्षत धूप दीप आदी समर्पित करे सरस्वती योन्यम गर्भम अंतराश्वीभ्या पत्नी सुकृतं विभर्वती अपाम्रसेन वरुणयोन साम्रेंद्र श्रिये जनयन अप्सराजा मयूर पूजन सरस्वती के चित्र में अंकीत अथ्वा प्रतिक रूप से स्थापित मयूर का पूजन करे अक्सर चित्रों में मयूर का चित्र होता ही है यदि कहीं ऐसा हो कि विचित्र सुलब ना हो तो मयूर पंख को पूजा के लिए प्रयुक्त कर लिना चाहिए निम्न मंत्र से मयूर्गा पंचोग चार पूजन किया जाए मधुवाता अरुतायते मधुक्षरंती सिंदवह मात्विर्न संतो शदिः वसंत पूजन खेतों से सशर्ष पूश्प जो वसंती रंग के हैं अत्वा बाग आदी किसे फूल पहले ही मंगवा कर एक गुलतस्ता बना लेना चाहिए यही पुश्प गुच बसंत देवता का पूजन का प्रतिक मान कर निम्न मंत्रों के साथ विधिवत पूजन करें